दोस्तों तिरुपत्य बाला जी मंदिर में दर्सम के लिए बाल कटवाने की पर्था है महिलाएं हो या पूरूस सभी अपनी मर्जी से यहां पर बाल कटवाते हैं लेकिन दोस्तों यह पर्था कैसे शुरू ही इसके पीछी बी एक कथा है कहते हैं कि प्राचिन समय में बाला जी के विग्रह पर चीटियों का एक पहाड बन गया था उस पहाड पर रोजाना एक गाय दूद दे कर चली आती थी एक दिन जब गाय की मालिक ने उसे ऐसा करते देखा तो उसने कुलहाडी से गाय पर वार कर दिया हमले के दौरान बाला जी के सिर पर चोट आई और उनके बाल भी नीची गिर गए तब मा नीला देवी ने अपने बाल काटकर उन पर रख दिये ऐसा करते ही भगवान ठीक हो गए और इससे परसन होकर बाला जी ने कहा कि बाल मनुस्य का सबसे सुन्दर हिस्सा होते हैं जो भी भक यहाँ पर आके बालों का दान करेगा मैं उसकी सभी मनुकावनाओं को पूरी करूंगा तब से बाला जी में बाल काटने की परंपरा चली आ रही है यहाँ लगबा हर रोज 20,000 लोग अपने बाल कटवा कर ही दर्सन करने जाते हैं दोस्तों यह वीडियो पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें धन्यवाद